नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धूरिया। कोरोना वायरस को लेकर साल भर पहले लगाए गए लॉकडाउन को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक बार फिर केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने कहा कि बिना किसी योजना के जो लॉकडाउन एक साल पहले देश में लागू किया गया था, उसकी त्रासदी आज भी जारी है और इस त्रासदी से देश की जनता सबसे ज्यादा पीड़ित हुई है। राहुल गांधी ने शुक्रवार को ट्वीट कर कहा कि लॉकडाउन में लाखों परिवारों की जिंदगियां तबाह हो गईं। मेरी संवेदनाएं उन परिवारों के साथ है जो मायोपिया और भारत सरकार की असक्षमता के कारण आज भी दर्द से गुजर रहे हैं। राहुल गांधी ने यूनिसेफ की एक रिपोर्ट को साझा करते हुए केंद्र सरकार पर निशाना साधा। इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत में लॉकडाउन की वजह से शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु दर में भारी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। आपको बता दें, कोविड-19 महामारी का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव और दक्षिण एशिया की प्रतिक्रिया नामक एक रिपोर्ट में यूनिसेफ ने ये दावा किया है। इस रिपोर्ट में दक्षिण एशिया के 6 सबसे घनी आबादी वाले देश का ब्यौरा दिया गया है। ये रिपोर्ट दक्षिण एशिया के यूनिसेफ के क्षेत्रीय कार्यालय की तरफ से तैयार की गई है। आपको बता दें, भारत में लॉकडाउन का काफी नकारात्मक प्रभाव देखने को मिला था। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।